है भारत मता की है कि करना टक में परिवर्थन करने जा रहे हैं ऐसी आवाज चलेगी क्या है मोदी जी तक दिल्ली में आवाज जानी चाहिए मेरे साथ दोनों हाथ उठाकर परिवर्थन के संकल्प की मुठ्वी भीच कर बोलिए भारत मता की बारत मता की मंच उपर उपस्तित करना टक भार्थिय जल्दा पार्टी के जग और करना टक के भावी मुख्य मंत्री श्रीमान एदूरप्पा जी मंच उपर उपस्तित भाई मूली दर्राव जी श्री नलीन कटि और आज इतने बड़े सम्मेलन में उपस्तित प्यारे कारे करता भाई और बेहनों मित्रो जो लोग भार्थिय जन्ता पार्टी को नहीं जानते हैं उनके लिए भाजपा को चुनाव कौन जिताता है वो रहस्या है लाखो की रेलिया होती है बड़े-बड़े रोड़सों होते हैं बड़े-बड़े जुलूस निकलते हैं मगर भार्थिय जन्ता पार्टी को लाखो की रेलिया और बड़े-बड़े जुलूस नहीं जिता सकते इन नव सक्ति सम्मिलन भार्तिय जन्ता पार्टि को दिमागत। मित्रो भार्तिय जन्ता पार्टि सभी रादनितिक दलों में एक अलग प्रकार की पार्टि जिसमें चुनाव जितना वो संगठन के आधार पर हम चुनाव लड़ते हैं, संगठन के आधार पर चुनाव जितने कई बार चुनावी आकड़ों के विशले सकों के लिए एक बहुत बड़ा कुट प्रस्न है कि मनिपूर आसाम जैसे राज्यों में, उत्रप्रदेश और उत्रागंड जैसी जगवों में, जहां पर भार्तिय जन्ता पार्टि की संख्या नहीवत। मनिपूर में हमारी जीरो सिट थी, असाम के अंदर तीन-चार सिटे थी, यूपी में हम चोथे नंबर पर पहुँच गए थे, तो ये सारी जगवे पे सरकार कैसे बनती है। मनिपूर में जीरो सिट से सरकार बनना, उत्तर प्रदेश में तीन सो सिटे जितना, उत्राखंड में तीन-चोथाई महुमत से सरकार बनना, उसके दो कारण है। एक, हमारे नेता प्रदान मंट्री नरेंद्र मोदी जी की लोगप्रिता और उनका जण कमता। और उसका दूसरा कारण है, हर बूत में बेटा हुआ मेरा बारतिय जनता पार्टी का सैनिक, जो आजी नव सकती सम्मेलन के अंदर उपस्ती थे। बारतिय जनता पार्टी यन्ना, उन्द भीतनवालंता राजय की ये पक्षा हिंदू यलरू कुड़ा गुर्दिक कोड़ता रहे। इपक्षा चुनावने यन्ना, संगटने आधार दली केलुते है। चुनावने हली, उतरप्रदेश जन्ता, राजय दली, नालकने स्था। हम भगवान पर्शूराम और रानी अबग्का की भूमी पर बैठे हैं। आज यहां से हम सब एक निश्चय करकर जाए, संकल्प करकर जाए, कि अगले चुनाव के अंदर इस सिद्ध रामया सरकार को उखाड कर फेक देना है। नावो बगवान पर्शूराम हागो रानी अबग्का नवरा पुन्यक्षेत्र दल्ली इवत्तिली संपन्न रागी देवे। इशुपदेंदर पर दल्ली नावेलन कुड़ा प्रतिंज माडवेको ये नते हेंदर इब्रश्टा सिद्ध रामया सरकार वनना कित्तों से इवेकों दा। और मित्रों मैं आपके माजन से इततीय करनाटक के सारे जिलो को आस्वस्त करने आया हूं कि बनने वाली ये दूरप्पा की भारतिय जनता पार्टी की सरकार इततीय करनाटक के संदमान को फीर से एक बार उठाने का स्थंकल करती है। कि यहां पर आये हुए है दुर्गा परमेश्वरी का मंदिर है महालिंगेश्वर का मंदिर है जर्मस्तल मंजुनाथ का मंदिर है करिंजेश्वर का मंदिर है मंगला देवी का मंदिर है कद्री मंजुनाथ का मंदिर है महागणपति का मंदिर है ये सारे जर्मस्तालों को सिद्ध रामया सरकार ने कहीं न कहीं दबाने का उनको अपमानित करने का प्रयास किया है भारतिय जंता पार्टी की सरकार एस सारी संस्कृतिक जरोहरों को समाज के साथ जोड़कर उनका गवरोग पुन प्रस्तापीत करने का प्रयास करें मित्रो ब्रखित भी रामया याती जो सरकार है कॉंग्रैस सरकार है वो सरकार क्रूष्टी करन और वॉट बैंक की राधनिती करने से बाज नहीं आड你要 एक के बाद एक के बाद ईक बारतिय जन्ता पार्टी और राश्क्रीय सिसें सकसंग के 20 से ज्यादा कारे करताओं की हत्या हुइ मैं आपको पार्टी के ज़क्सेनाते अस्वस्त करना चाहता हूं यह सिद्रा मईया सरकार जितना चाहे उनके बजाले उनकी उल्टी गिन्ती शुरू हो गई है उनके जाने का समय नद्धी का रहा है ये दूरप्पा जी की सरकार हमेरे कारेकरताओं की हत्या करने वाले पाताल में भी छुपे है तो उसको धूर निकाल कर सलाकों के पीछे डालेगी पीतरा में तरकारा खड़ेगा इलू वर्चक लिंदा तो आज बच्चों की पढ़ाई लिखाई के कोर्स के अंदर थोड़ा परिवर्तन करना पड़े असी स्थीटी आई करप्षं का छो थांचलेशन अगर स्थान यह बाता में करना है तो भरश्टाचार होता होता है ना कर Lambda करूब से मूलिए होता है ना अब करूप्षं काinformation और करना है तो सीभ्यरामय या सरकार बोल दीजिए सब के सब कर्पषं का मतलब क्या है वो समझ जै इतना करप्शन इतना ब्रश्काचार इसी रमया सरकार ने पाथ साल के अंदर किया है और निर्लचता के साथ किया है अगर कौन सा राज्य सबसे ज़्यादा ब्रश्क है उसकी अगर परदा राज्टेश में कर दी जाए करनी नहीं चाहिए मगर उसकी अगर कॉंपीटिशन रखे तो पांचों साल का एवोर्ड सिद्ध रमया जी को ही देना पड़ेगा इतना फ्रश्काचार किया इवर्टिना विज्या प्यासा धल्लिक का चुनाव भारतिय जन्ता पार्टी के लिए बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है दोजार चौदा में मोदी जी के जितने के बाद देश में जितने सारे चुनाव हुए वहाँ पर भारतिय जन्ता पार्टी ने या तो सरकार बनाई या तो अपने ताकात में बढ़ो थी पंजाव के अलावे कहीं पर भी कॉंग्रेस पार्टी जीत नहीं पाई हुए सबसे पहले महारास में चुनावा कॉंग्रेस गई भाजपा की सरकाराई हर्याना में चुनावा कॉंग्रेस गई भाजपा की सरकाराई जार्खन में चुनावा कॉंग्रेस गई भाजपा की सरकाराई कस्मीर में चुना हुआ, कॉंग्रेस गई, भाजपा की सरकार आई, आसाम में चुना हुआ, कॉंग्रेस गई, भाजपा की सरकार आई, मनीपूर में चुना हुआ, कॉंग्रेस गई, भाजपा में सरकार आई, गोवा में फिर से एक बार बाजपाई गुजरात में छटी बार बाजपा जिती धिमाचल में कॉंग्रेस गई बाजपाई और त्रिपुरा में चुनाओ है तीन तारीक को आप विजयोद सब की तैयारी रखना त्रिपुरा में भी भारतिय चंता पार्टि की संकार है अब करनाटक में आया है करनाटक की जिम्मेदारी है कॉंग्रेस से मुक्त करनाटक बनाने की जिम्मेदारी करनाटक के कारेकरता होती है की बारिया करनाटक के जिनाट मित्रों अभी अभी येदू येदू रप्पा जी दिल्ली आये थी येदू रप्पा जी ने कीज प्रकार के कानून और व्योस्ता की परिस्तिती है मुझे बताया था मैं तो आश्चरे चकीज था कि कीज प्रकार से सिद्ध रामया सरकार में लॉइन ओडर नीचे से नीचे जा रहा है अभी अभी बैंगलूर में मले हरीस के बेटे ने हमारे कारेकरता को मारा मारा इतना नहीं मृत्यू हो जाए ऐसी मार मारी फिर भी एफाया नहीं ली गई उसके बाद में फिर से एक बार उसको मारा तब जाकर एफाया ली है और यह एफाया न लेने का कारण क्या है आपको मालूम है सिर्फ MLA का बेटा है इतना नहीं है यह हेरीज का बेटा है यह माइनोरीटी का एपीस्मेंट करने के लिए इस प्रकार की काणून और व्योस्ता जिस राज्य में हो वो राज्य विकास नहीं कर सकता है सेंड माफिया गू माफिया करप्शन करने वाले सारे इस राज्य में सन्मानित हो विधायकों के संड़क्षन में सेंड माफिया काम करते हो वो राज्य के अंदर विकास नहीं हो सकता है अगर करनाटक ने मोदी जी के विकास यात्रा के साथ जूड़ना है तो करनाटक ने मोदी जी की विजय यात्रा के साथ जूड़कर भाजपा की सरकार यहां बनानी पड़ेगा अभी सिद्रामयाजी दिल्ली आये थे वहां उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस करी और पूछा कि बीजेपी की केंडर सरकार ने करनाटक के लिए क्या किया है इसका हिसाब दी है आप मुझे बताएए भई दिल्ली सरकार का है या बैंगलूर में करनाटक सरकार बनने वाली है किसका चुनाव है करनाटक जोर से बोलिए भया सीद्रा मैया आप हमसे क्या हिसाब मागते हो करना टकी जनता आप से हिसाब मांग रही है कि पांच साल में आपने क्या दिया इसका हिसाब करना टकी जनता को मगर हम भारतिये जनता पार्टी के कारकरता है कॉंग्रेस को हिसाब देने की कोई जरूरत नहीं है मगर करना टकी जनता को मैं हिसाब देना चाहता हूं देना चाहिए या नहीं देना चाहिए जोर से वो लिए देना चाहिए या नहीं देना चाहिए तो तीनों विदान सबाक शेत्र के कारेकता सुन ले नरेंद्र मोदी जी की सरकार केंद्र में बनने के बाद भार्तिय जन्टा पार्टी की सरकार केंद्र में बनने के बाद करना टक के लिए कितना सारा किया तेरव अभीतायों 13 फाइनांस कमिशन में जब कैम्रम में कॉंग्रेस की सरकार थी तब 88,583 करोड रुप्या मिलता चाहिए मैं फिर से एक बार गोलता हूँ 88,583 करोड कितना अब नरेंडरम उदी की सरकार आई 14 फाइनांस कमिशन आया कैम्र सरकार की ओर से करना तक को 88,500 से बढ़ा कर 2,19,506 करोड रुप्या एक लाख तीस अजार 1,30,000 करोड रुपीस ज्यादा दिया है करना तक दा मुख्यमंद्रिकेड़ु देलिगे बन्देने करना तक क्के इम दलू 98,3,503 कोडिकड़स्टू अनुदान वन्ना इसके अलावे मुद्रा लॉन के लिए 39,000 करोट, मार्ट सिटी के लिए 960 करोट, अमरूत मिसन के लिए 4,900 करोट, रदय योदना के लिए 22 करोट, सौच भारत के लिए 204 करोट, बसों की खरीदी के लिए 239 करोट, बैंगलूर मेट्रो के लिए 2,600 करोट, खनिक सेत्रकलियान योदना के लिए 209 करोट, कुशी सुंचाई योदना में 4,05 करोट, और प्रदान मंत्री आवास योदना में 219,219 करोट, रोड्स के लिए 27,482 करोट, और रेलवे के लिए 2,100 करोट, टोटल 79,036 करोट रुपीज, और देने का काम ये नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है, बहुत सारी चीज़े कही जा सकती है, मगर मैं कहना नहीं चाहता क्योंकि मैं कारेकरताओ के सामने ख़़ाओं, मेरा इतना ही कहना है, कि तीन विदान सभा के सभी बुथों से जो नर्व सकती सम्मेलन में आये हुए बुथ के कारेकरता है, सीटी रवी ने उनको डिटेल बात करी है, समझाया है कि चुनाव के अंदर हमने कीस तरह से जाना है, यही रण नीति के आधार पर आप सभी ने चुनाव के अंदर अपनी अपी भुमी का जो तै हो, इसको अच्छे तरीके से देखना है, मेरे करनाटक के सभी कारेकरता भाहियों बेनों से मेरा निवेदन है कि कोई प्रत्यासी को न देखे, कैंडिडेट कौन है उसको हम न देखे, हम कमल के भूल और नरेंद्र मोधी की तस्वीर को देखकर गनाटक के चुनाव में जाए, यह दुर अपाजी के नेत्रुत में, सरकार बनाने के लिए चुनाव में जाएं, मैं आपको ऐसा कहना नहीं चाहता, यहां जो तीन विदान सभा के कारेकरता आये हैं वो तीनों विदान सभा के कारेकरता को चाहे वो बंटवाल के हो चाहे कुल्टूर के हो चाहे तीसरी विदान सभा के हो मैं ऐसा नहीं कहता है आपकी विधान सभा जीत कर आजाएंगे वो नहीं जीते को चलेगा मगर मैं सब को कहता हूं अपना अपना बूठ जीत कर आजाएं बूठ जीत कर आजाओंगे तो विधान सभा अपने आप जीत जाएंगे और विधान सभा जीतेगे तो सरकार अपने आप बन जाएगे भारतिय जन्ता पार्टी कभी विदान सबाग्षेत्र में चुनाव नहीं लड़ती है भारतिय जन्ता पार्टी चुनाव लड़ती है बूत के अंदर और बूत को जितने की रन निती नरिंद्र मोदी जी अमित्सा रागना सिंगी अरुण जितनी नहीं बना सकते हैं बना सकते हैं बूत को जितने की रन निती मेरे सामने जो भारतिय जन्ता पार्टी का कारेकता बैठा है वही बनाता है और वही चुनाव लड़ती है आज यहां से इस नव सकती सम्मेलन से सभी कारेक्रता संकल्प लेकर जाएं कि हर बूत को जितने की हम रन निती बूत के अंदर बेट कर बनाएंगे हर बूत को जितने के लिए बूत के कारेकताओं को जात में लेकर जन्ता तक पहुंचेंगे और आने वाले चुनाव में भारतिय जन्ता पार्टी की करनाटक में सरकार बनाएंगे आप बताईए आप सभी यहां से जाने के बाद अपने अपने बूत को जिताने के लिए परिश्रम करकर रन निती बनाकर बूत विजय का सक्कल्व करते हैं या नहीं करते हैं जरा जोड से बोलिए पत्का करेंगे हर बूत को जितेंगे बात पास जरकार बनाएंगे मोदी जी के हाथ मजबूत करेंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उड़ा कर बोलिए भारत मता की भारत मता की